योट सब गाइस कैसे सब भी लोग वेलकम बैक टू अनादर एपिसोड ओफ पिक्सेल तो पिछले एपिसोड के अंदर हम सब भी लोग ने देखा कि हमने लगबख कुछ चार मिशन को कंप्लीट कर रहे थे और उस चार मिशन से हमारे पास लगबख आ चुके थे 6000 जेम्स और यह 6000 जेम्स हमारे आगे में future expansion के लिए या फिर savings के लिए या फिर हमारी money making के लिए काम आने वाले है पैसा ही पैसा होगा तो यह जेम्स अभी यूज करना चाहिए या फिर नहीं तो वो सारे चीदे में आज के एपिसोड के अंदर last में बताने वाला हूं बट उससे पहले आज की mission हम देखने वाले मैं आज के एपिसोड के अंदर कुछ तीन missions को complete करने वाला हूं तो video शुरू करने से पहले अगर आपसे लोग ने अभी तक video को like नीख है तो फटापच से आप videoko like जरू कर लेना इस video का like के हम वही रखने वाले 200 like का तो इस video के like game को भी फटापच से complete कर दो और चैनल पर ने हुथी चैनल को subscribe जरू कर लेना चलते अपने gameplay को शुरू करते तो पिछले एपिसोड के अंदर हमने बहुत सारे फार्म बनाये थे लग बगा हमने एक फार्मिंग के लिए फार्म बनाये था और मॉब को कील करने के लिए अलग सा फार्म बनाये था रेल ड्रॉप्स के लिए तो आज के एपिसोड के अंदर वही फार्म हमारे और दो मिशन के लिए काम आने वाला है वो कौन से मिशन होने वाले वो भी मैं आपसे लोगों को बता देता हूं बट उससे पहले हम चुरू करते हैं आज के पहले मिशन से तो पहला मिशन हमारा कौन सा होने वाला है यह भी मैं आपसे लोगों पहले दिखा देता हूं और आपसे लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा पहला मिशन ही है मॉब स्लेयर इसके लिए हमें टोटल 500,000 मॉब्स को किल करना है और अगर आप सभी लोग यह मिशन कर देते हो तो आपके पास लगबक 975 जेम्स आ जाते हैं वो भी एक सिंगल मिशन से तो यह बहुत जादा इजी है विकॉस आप सभी लोगों ने हमारे पिछले वीडियो देखी होगी और उस वीडियो के अंदर मैंने एक फार्म बनाया था जो कि मॉब्स किलिंग के लिए था वही फार्म आज हमें यूज करना है और इसी फार्म से ही हमारे मॉब्स जोए कील होने वाले है तो केसे होने वाले चलते अपने फड़ा फटते अपने आईलेंड के अंदर So last time हम अपने farm के अंदर आ चुके थे आप लोग देख सेकते हो हमारा farm जो यह बहुत ही ज्यादा बड़ा है और इस ग्राइंड के लिए अभी रेड़ी हो चुका है 21 minions लगा के रखे zombies के max level पर है यहाँ पर देख सकते हो यह हमारे challenges है और यहाँ पर मैं आपसे लोगों दिखा देता हूँ इतने सारे हमें यहाँ पर kill करने 500,000 हमें यहाँ पर kill करने mobs को तो देखो last time हमें यहाँ पर use किया था loot anthesis और हमें यहाँ पर gather करने थे लगबख 1,200 rare drops तो zombies से हमें rare drops तो मिलते ही थे बट उसे साथ-साथ हमारा यह वाला mission भी background में complete होता रहता था इससे हमें और दो missions को complete करने में help मिलने वाली है तो यहाँ पर देख सकते हो हमारे अभी तक कील 32,560 है ठीक है अभी मैं एक बार फिर से यह इस wand उस करने वाला हूँ जो कि स्कैप्चर wand है spirit स्कैप्चर और इसके अंदर मैंने यह वाली enchantment डाल रहके आप चेक आउट कर सकते हो ठीक है तो आभी देख सकते हो मैं यहाँ पर इसको कील करने वाला हूँ मैंने यहाँ पर बहुत सारे मॉप्स को कील करे आपस देख सकते हो और अगर मैं इसके चैलेंजिस के अंदर जाके देखो तो हमारे लगभक 32,610 यहाँ पर मॉप्स कील हो चुके मतलब लगभक एक टाइम पर 100 मॉप्स मैंने यहाँ पर कील कर रखे है तो एक टाइम पर 100 मॉप्स को मैं यहाँ पर कील कर सकते हो बस मुझे इसको भरने देना होता है और अगर मैं इनको मारता हूं तो यहाँ पर हमारा चैलेंजिस के अंदर चीजे एड होनी शुरू हो जाती है तो देख सकते हो यहाँ पर फिर से तो इजी पीजी आप जो यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो AFK होकर भी आप स से लोगो बस AF के होना पड़ेगा यहां पर गूमना पड़ेगा तो यहां पर मिशन दिखानी से पहले आपसे लोगो यही कि लिंग चेंबर यूज करने मैं आपसे लोगो बता देता हूं तो चैलेंजिस के अंदर Scarwager Enchantment देखने को मिल जाएगा तो देखो यहाँ पर जो scavenger है ना यह जोए mobs को मारने से मिलता है ठीक है यह coins आपको mobs को मारने से मिलने वाला है तो अगर आप यहाँ पर AVE के farm के अंदर किसी बी mobs को मारते हो तो आपको इससे पैसे मिलने वाले है इसे बेटे-बेटे मैंने 1 million कमा लिये थे तो आप भी यहाँ पर पैसे कमा सकते हो बस इनको मारना है और इसी की help से आपके यह 3 mission complete होने वाले यह work केसे करता है अब मेरे इसके अंदर यह capture के अंदर मैंने आप Scarwager 5 लगा के रखा है और प्लस 20 यहाँ पर मेरे पास पर्स के अंदर एड़ हो चुके तो यहाँ पर ऐसे करके आप जो इस mission को भी complete कर सकते हो बस आपसे लोगों मारना है और यह Scarwager Sword के उपर या फिर wand के उपर वर्क करता है arrows वगरा या फिर कोई bow के उपर वर्क नहीं करता है तो आप यहाँ पर Hyperion या फिर Valkyrie के अंदर भी यूज कर सकते हो या फिर आपके पास giant sword होगी तो giant sword के अंदर भी आप scavenger यूज कर सकते हो तो इसके help से आप यूपर यूज कर सकते हो और आपके पास वह पेसे भी आ जाएंगे मॉब्स को मारते मारते ठीक है तो यह तो आपसे लोगों पता चल गया killing chamber का तीन यूज होता है आप rairdrops कमा सकते हो mobs को भी killing count कर सकते हो और उसके साथ तक scavenger से पेसे भी कमा सकते हो तो यह पेसे हमें कमाना नहीं वेसे भी कास हमें यहां पर कुछ grind करने के जरुवत नहीं बस हमें यहां पर जेम से मतलब है और जेम समें grind करने और बस बाकि कुछ नहीं के तो यहां पर अगर आपके दो missions complete हो जाते मतलब mobs killing वाला यह पिर आपका rairdrops वाले complete हो जाते तो यह scavenger हमें कहां से grind करना चाहिए तो scavenger grind करने के लिए आप यूज कर सकते हो dungeon का या पिस slayers का भी यूज कर सकते हो because slayers से भी आपके यहां पर scavenger का mission भी complete हो जाएगा तो इस तरीके से यह हमारा second वाला mission भी complete हो जाएगा तो चलते अपने फड़ापट से hub के अंदर because हमारा last mission भाँ पर होने वाला है so finally हम अपने hub के अंदर आ चुके और हमारा last mission यहां पर ही है तो यहां पर मैं आपसे लोग को पहले दिखा देता वह mission कौन सा है तो आप सभी लोग को यहां पर warrior milestone यह वाला mission दिखने को मिल जाएगा अगर आप सभी लोग यह वाला mission complete कर लेते हो तो इससे आपको 700 gems मिल जाने वाले सी एक mission से तो आप सभी लोग को 100 mobs को मारने sky block के अंदर अगर आप अपने island के अंदर 4-5 mobs spawn होते रहते जैसे कि like subs, creepers, spiders, zombies तो यह mobs spawn होते हैं उन सभी लोग को आपको मार देना है उसके बाद आप सिब लोग को अपने hub के अंदर आना है और यहाँ पर देखो zombie के भाई 4 टाइप से हमारे पास एक तो आपने island के अंदर एक normal zombie spawn होता है उसको आप मार सकते हो उसके बाद graveyard वाला zombie यह अलग वाला mob होता है उसके बाद अगर आप यहाँ पर ही जाओगे अरे यहाँ पर गलत साही में आगा यहाँ पर जाओगे उस गुपा के पास तो यहाँ पर आपको गोल वाला zombie देखने को मिल जाने वाला है इसके अंदर तो यह भी different mob है तो इसको भी मार होगे तो यह भी add हो जाएगा उसके बाद और थोड़ा नीचे जाओगे यहाँ पर तो यहाँ पर golden gold zombie spawn मिलेगा तो यह भी अलग type का है और उसके बाद अगर आप slayer करते हो तो यहाँ पर भी यह वाले zombies मिल देखने को मिल जाने वाले है और actual में यह भी zombie थोड़े से अलग है यह revenant है तो actual में यह भी mob सी है तो यह दूसरे कुछ नहीं है यह भी mob सी है तो यह से करके आप सभी लोग को सारे मौज़े complete करने और sky block के अंदर लगबग 200 से भी जादा mobs है तो आप easily इनको ढूंड के मार सकते हो वैसे डूंडने के भी जरूरत नहीं आपके सामने में ही होते बस आपसे लोगों पता जो कि कहा गया कहा गया वह देखो वहाँ पर यह रहा old wolf इसको मारोगे तो इसका भी point मिल जाएगा देखो मैंने अब भी मार इसको तो यह मेरे अब भी unlock हुआ बाकि यहाँ पर अगर आप इस side में जाओगे तो वहाँ पर भी आपको एक अलग type का wolf मिलेगा तो उसको सकते हो यहां फिर एंड का भी उसकरो नेदर का यूस करो या फिर आप द्वार्मेंस मांस का भी उसकर सकते हो या फिर मांस के अंदर भी जा सकते हो वहाँ पर भी different type के आप मॉप से लोगो देखने को मिल जाने वाले तो इसे करके आप सबसे लोगों डूड़ना है और उन कर सकते हो मैं finally आ चुक हो अपने नार्मल सकाइब्लोग के अंदर यह यह आप से लोगों दिखा देता हूं last हमारे कम कॉस में सेल लेने वाली है और ये भी बहुत बढ़ी असके नहीं बटि आप से लोग देख सकते हो इसकी कॉस कितनी है 525 स्काइब लॉक्ट जैम्स और इसके अमाउंट भी बहुत जादा है मतलब यार अगर आप से भी लोग उनको सेल भी करते हैं ऑक्शन हाउस के अंदर तो वह बस आपसे लोग को कुछ 30 मिलियन त्या पर 40 मिलियन या पर 15-60 मिलियन में सेल होती है देखने को मिल जाएगी तो ये बिल्कुल भी बिल्कुल भी प्रॉफिटेबल नहीं बिल्कुल भी नहीं तो मैं तो भाई अभी यहाँ पर अपने जेम्स सेव कर रहा हूं और म बहुत जादा इफिशेंट होने वाला है जो लोग अपने जेम्स को अभी सेव कर रहे हैं बाद में यूज करने के लिए अगर आप तो लोग को वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक जरू कर लेना चैनल पिने उस चैनल को ये टूंडेड लाइस का एमे फड़ा पड़ से अर कम्प्लीट जरू कर देना विल्ता अगरी बिस्वाड में तब तक के लिये बाई बाई